हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to new good way. आज दोस्तों 30 मार्च 2022 और 30 मार्च 2022 के जो भी Daily Current Affairs के Question बनते हैं इन्हें हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो 30 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 30 मार्च को दोस्तों राजस्थान दिवस या राजस्थान स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो हर वर्ष तीसरे महीने के 30 तारीख को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। और 30 मार्च, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को, उन्नीस सौ उनचास को जो उसमें जोधपुर, जयपुर, जैसलमेर और बीकानेर जैसी रियासत है उनका विलय होकर राजस्थान संघ बना था। और इसी दिन राजस्थान में राजस्थान दिवस या राजस्थान स्थापना दिवस वो मनाया जाता है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Question नंबर 1 से। और आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इसका बेल आइकन वह जरूर प्रेस करें। और इस वीडियो की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram ज्वाइन करके इस वीडियो की पीडीएफ वो प्राप्त कर सकते हैं। तो Question नंबर 1 है कि 2022 तक देश में किस राज्य में सबसे अधिक जो ओडीएफ प्लस गांव है? तो आंसर दोस्तों ये तेलंगाना। जो तेलंगाना राज्य हुआ है अब राज्य में सबसे अधिक ओडीएफ प्लस गांव है। और देश में पचास हजार से अधिक, पचास हजार से अधिक है वो ओडीएफ प्लस गांव है। और एक ओडीएफ प्लस गांव वह है जो सोच, खुले में शौच मुक्त स्थिति को बनाए रखता है और ठोस और जो तरल अपशिष्ट प्रबंधन सुनिश्चित करता है। जो शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्यों में जो तेरह हजार नौ सौ साठ ओडीएफ प्लस गांव में तेलंगाना वह सबसे ऊपर है। और इसके बाद है ग्यारह हजार चार सौ सैंतालीस सतहत्तर के साथ तमिलनाडु और तीन हजार आठ सौ उनचास के साथ मध्य प्रदेश है वो तीसरे स्थान पे है। अब तेलंगाना राज्य तो तेलंगाना में 2022 में निम्न योजनाएं वो शुरू की गई, जैसे तेलंगाना रायतु वेदिका योजना 2022, ये 2022 में तेलंगाना में स्टार्ट की हुई योजना है। और तेलंगाना आसरा पेंशन योजना 2022 और तेलंगाना फसल ऋण माफी योजना ये भी तेलंगाना में शुरू की गई योजना है। और तेलंगाना कल्याण लक्ष्मी योजना ये भी तेलंगाना में शुरू की गई योजना। अब तेलंगाना है तो तेलंगाना वह भारत के आंध्र प्रदेश राज्य से अलग होकर बना भारत का उनतीसवां राज्य है। और तेलंगाना है तो तेलंगाना में पांच दिसंबर दो हजार तेरह, पांच दिसंबर 2013 को जो मंत्री समूह द्वारा बनाए गए जो प्रारूप विधेयक है उसको कैबिनेट ने मंजूरी दी थी। और 18 फरवरी 2014 को तेलंगाना विधेयक लोकसभा में पारित हो गया था। दो दिन पश्चात इसे राज्यसभा से मंजूरी मिल गई थी। और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने के बाद तेलंगाना वह औपचारिक तौर पर भारत का उनतीसवां राज्य बन चुका है। और तेलंगाना जिसे आप मैप में देख सकते हैं ये है तेलंगाना। अब तेलंगाना है तो तेलंगाना की राजधानी क्या है? तो वो है हैदराबाद। और तेलंगाना में टोटल कितने जिले हैं? तो ये हैं 33। और तेलंगाना की स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को तेलंगाना की स्थापना हुई थी। और तेलंगाना के प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री है के चंद्रशेखर राव और राज्यपाल है तमिलसाई सौंदर्यराजन। और तेलंगाना की जो राज्य भाषा वह है तेलुगु। नेक्स्ट Question है Question नंबर टू कि राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2022 का उद्घाटन है वह किस राज्य में किया गया? तो आंसर दोस्तों ये हैदराबाद, सॉरी आंसर है आंध्र प्रदेश राज्य में। जो आंध्र प्रदेश है वहां पर जो राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2022 है इसका उद्घाटन किया गया। जो आजादी का अमृत महोत्सव के तहत जो राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2022 है इसका उद्घाटन है वो आंध्र प्रदेश में जो राज्यपाल है विष्णु भूषण हरिचंदन इनके द्वारा किया गया था। और राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव महोत्सव है इसमें संस्कृति मंत्रालय का एक प्रमुख त्योहार है जिसका उद्देश्य है भारत की जो समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करना और बढ़ावा देना और लोकप्रिय बनाना। और जो पहला राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव है वह सन 2015 में आयोजित है वो किया गया था। अब आंध्र प्रदेश है तो आंध्र प्रदेश में आंध्र प्रदेश की राज्य भाषा कौन सी है? तो वह है दोस्तों तेलुगु है, वो यहाँ की राज्य भाषा है। और आंध्र प्रदेश में जो तेलुगु भाषा है वो भारत के आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य की मुख्य भाषा मानी जाती है। और ये द्रविड़ भाषा है जो परिवार के अंतर्गत आती है, द्रविड़ भाषा। और ये भाषा वो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना के अलावा तमिलनाडु, कर्नाटक, ओडिशा और छत्तीसगढ़ राज्यों में भी बोली जाती है। और राज्य पशु है आंध्र प्रदेश का चिंकारा। जो चिंकारा है वह दक्षिण एशिया में पाए जाने वाला एक प्रकार का गजल है। और भारत बांग्लादेश के जो घास के मैदान और जो मरुभूमि है इसमें ईरान और पाकिस्तान के कुछ इलाकों में भी चिंकारा वो पाया जाता है। और राज्य पक्षी है आंध्र प्रदेश का वो है नीलकंठ। और राज्य फूल है कुमुद का। जो राज्य फूल है कुमुद का ये सॉरी और राज्य नृत्य है कुचिपुड़ी। जो राज्य नृत्य है कुचिपुड़ी ये आंध्र प्रदेश के और भारत की जो प्रसिद्ध नृत्य शैली है और ये पूरे दक्षिण भारत में प्रसिद्ध। और इस नृत्य का नाम है वो कृष्णा जिले के जो दीवी तालुक है उसमें स्थित कुचिपुड़ी गांव के ऊपर पड़ा हुआ है, जहां में रहने वाले जो ब्राह्मण है वो इस पारंपरिक नृत्य का अभ्यास है वो करते हैं। और राज्य खेल है कबड्डी का। आंध्र प्रदेश का राज्य खेल हो गया कबड्डी। जो कबड्डी एक खेल है जो मुख्य रूप से भारतीय उपमहाद्वीप में खेली जाती है और कबड्डी नाम का प्रयोग है वो प्राय उत्तर भारत में किया जाता है। और इस खेल को दक्षिण में जो केचुगुड़ू और पूर्व में हुतुतु के नाम से भी जाना जाता है। और राज्य पेड़ है आंध्र प्रदेश का नीम का। जो ये नीम का पेड़ है वो भारतीय मूल का एक पर्णपाती वृक्ष है जो सदियों से समीपवर्ती देशों जैसे पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार और आदि देशों में पाया जाता है। लेकिन जो विगत लगभग डेढ़ सौ वर्षों में यह वृक्ष है वो भारतीय उपमहाद्वीप की जो भौगोलिक सीमा को लांघ कर अब अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण पूर्वी एशिया और दक्षिण एवं मध्य जो दक्षिण अमेरिका वहां पे भी ये नीम का पेड़ है वो पाया जाता है। अब आंध्र प्रदेश है तो ये भारत के जो दक्षिणी पूर्वी तट है उस पर स्थित है और क्षेत्रफल की दृष्टि के अनुसार यह भारत का सातवां सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या के हिसाब से पांचवा सबसे बड़ा राज्य है, जिसे आप मैप में देख सकते हैं। और आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? तो वो है दोस्तों अमरावती। अमरावती वो आंध्र प्रदेश की राजधानी है। और आंध्र प्रदेश के प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री हैं जगनमोहन रेड्डी और राज्यपाल है विश्वभूषण हरिचंदन। आंध्र प्रदेश है तो आंध्र प्रदेश में टोटल जिले हैं तेरह और यहाँ की राज्य भाषा है तेलुगु। नेक्स्ट Question है Question नंबर थ्री कि भारत में पहली बार जो खुरदुरे दांत वाली डॉल्फिन है उसको किस केंद्र शासित प्रदेश में देखा गया है? तो आंसर दोस्तों ये लक्षद्वीप में। जो लक्षद्वीप में पर्यावरण और वन विभाग के एक समुद्री जो स्तनपायी अनुसंधान है उस टीम ने भारतीय जल क्षेत्र में जो खुरदुरे दांतों वाले डॉल्फिन है उसको पहली बार लाइव देखने की सूचना वो जारी की है। और उनकी विविधता और वितरण निगरानी सर्वेक्षणों के दौरान जो समुद्री स्तनपायी अनुसंधान दल है इन्होंने चेरिया पानी और बाद में जो कवरत्ती है उसमें भी इस प्रजाति को वह देखा है। नेक्स्ट Question है Question नंबर फोर कि किस भारतीय अभिनेता को अबू धाबी के यस आई आइलैंड का ब्रांड एम्बेसडर वो नियुक्त किया गया है? तो आंसर दोस्तों ये रणवीर सिंह है। रणवीर सिंह को जो अबू धाबी के यस आइलैंड है उनका ब्रांड एम्बेसडर वो बनाया गया। और अबू धाबी का जो यस आइलैंड है वो दुनिया के बेहतरीन जो एंटरटेनमेंट डेस्टिनेशन में से एक, और रणवीर है वो यस के खा यस के है खास के सॉरी रणवीर है वो यस है खास। इस वीडियो के जरिए यहाँ की जो खूबियों और एडवेंचर के भरपूर जर्नी की झलक वो दिखा रहे हैं। और ये ये वीडियो वो इसके जरिए यस आइलैंड की खासियतों के बारे में भी बताया जा रहा है। नेक्स्ट Question है Question नंबर सिक्स कि किसने स्विस ओपन 2022 के महिला एकल खिताब है वो अपने नाम किया है? तो आंसर दोस्तों ये पीवी सिंधु ने। जो पीवी सिंधु है इन्होंने हाल में जो स्विस ओपन 2022 है इसमें महिला एकल खिताब वो अपने नाम किया और टूर्नामेंट में अपना लगातार दूसरा फाइनल खेल रही थी और दो बार की जो ओलंपिक है उस पदक विजेता पीवी सिंधु ने चौथी जो वीरता प्राप्त थाईलैंड की खिलाड़ी है जिनको उनचास मिनट तक मुका, चल, मुकाबला चला था और इस मुकाबले में इक्कीस सोलह इक्कीस आठ से हराया और पीवी सिंधु ने उनचास मिनट में फाइनल वो अपने नाम करके इस सीजन में ये दूसरा महिला खिताब अपने नाम किया। अब पीवी सिंधु है तो पीवी सिंधु को निम्न राष्ट्रीय सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार माना जाता है, जिसे 2016 में पीवी सिंधु को सम्मानित किया गया था। अब पीवी सिंधु जिनको आप पिक में देख सकते हैं और पीवी सिंधु को पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है, जो भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान माना जाता है और जिसे 2015 में पीवी सिंधु को पद्मश्री से सम्मानित वो किया गया था। और 2013 में अर्जुन पुरस्कार से भी पीवी सिंधु को सम्मानित वो सॉरी किया जा चुका है। नेक्स्ट Question है Question नंबर सिक्स कि गोवा के मुख्यमंत्री पद की शपथ लगातार दूसरी बार किसने ली है? तो आंसर दोस्तों ये प्रमोद सावंत ने।
जो प्रमोद सावंत है, जिनको आप पिक में देख सकते हैं, इन्होंने लगातार दूसरी बार 28 मार्च 2022 को दूसरी बार गोवा के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ वो ग्रहण की। और गोवा के राज्यपाल है पी एस श्रीधरन, इन्होंने पिल्लई ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो स्टेडियम है उसमें पद और गोपनीयता की शपथ है वो प्रमोद सावंत जी को दिलाई। और प्रमोद सावंत है वो उत्तरी गोवा के जो साकलिम से विधायक और साल 2017 में जब मनोहर पर्रिकर के नेतृत्व में बीजेपी ने अपनी सरकार बनाई तो उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष चुना गया था और उन्होंने पर्रिकर के निधन के बाद मार्च 2019 में 2019 में पहली बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ वो ली थी। नेक्स्ट Question है Question नंबर सेवन कि किस देश की पहली महिला विदेश मंत्री है मेडेलिन अल्ब्राइट, जिनका सॉरी 84 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। तो ये किस देश की महिला है? तो आंसर दोस्तों ये अमेरिका की। जो अमेरिका की पहली विदेश महिला विदेश मंत्री है मेडेलिन अल्ब्राइट, इनका हाल में निधन हो गया और ये उनकी उम्र थी चौरासी वर्ष। और इन्होंने जो बिल क्लिंटन है उस प्रशासन के दौरान सन उन्नीस सौ सत्तानवे से 2001 तक जो राज्य सचिव पद का पद है वो संभाला था। और राज्य सचिव बनने से पहले अल्ब्राइट वो उन्नीस सौ तिरानवे में और उन्नीस सौ सत्तानवे के बीच जो संयुक्त राष्ट्र में अमेरिकी राजदूत है वो भी रही थी। और वर्तमान में वे जॉर्ज टाउन विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ फॉरेन सर्विस में प्रोफेसर थी। नेक्स्ट Question है Question नंबर एट कि संयुक्त राष्ट्र ने वित्त वर्ष 21-22 के लिए जो भारत की विकास दर है वो कितने फीसदी रहने का अनुमान है वो लगाया है। तो आंसर दोस्तों ये 4.6 प्रतिशत। जो संयुक्त राष्ट्र है इन्होंने 2022 के लिए जो भारत की ग्रोथ दर है वो अनुमान को अब 6.7 प्रतिशत से घटाकर अब 4.6 प्रतिशत रहने का अनुमान है वो लगाया है। और संयुक्त राष्ट्र ने अपनी एक रिपोर्ट जारी किया है जिसमें यूक्रेन और रूस के बीच में जो युद्ध चल रहा है उस कारणों के कारण भारत को ईंधन की आपूर्ति है वो प्रभावित हो रही है और जिससे इसकी कीमतों में उछाल आ रहा है। और साथ ही व्यापार प्रतिबंध और खाद्य मुद्रास्फीति और जो सख्त नियम है जिनमें वित्तीय मोर्चे पर स्थिरता की चिंता जैसे कारक है वो भी भारतीय अर्थव्यवस्था उनको प्रभावित कर रहे हैं, जिसके चलते 6.7 से लेकर 4.6 प्रतिशत रहने का अनुमान वो संयुक्त राष्ट्र ने लगाया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर नाइन कि यूएनईपी एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 है, इसके अनुसार किस भारतीय शहर को विश्व स्तर पर दूसरे सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषित शहर का दर्जा वो दिया गया है? तो आंसर दोस्तों ये मुरादाबाद को। जो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम है इनके द्वारा एक रिपोर्ट है वो प्रकाशित हुई थी जिसके अनुसार उत्तर प्रदेश का जो मुरादाबाद है वो विश्व स्तर का दूसरा सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण का शहर बन चुका और इस क्षेत्र में 55 डीबी डेसिबल में डब्ल्यू एच ओ के मानक के मुकाबले में इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस में 114 डेसिबल है उसके उच्चतम स्तर पर है वो ध्वनि प्रदूषण है वो मुरादाबाद में दर्ज किया गया। और ढाका हुआ दुनिया भर में इकसठ शहरों की सूची में सबसे ऊपर या सबसे प्रथम स्थान पे वो रहा है।
नेक्स्ट Question है Question नंबर टेन कि किस फिल्म ने बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कार पुरस्कार है वो अपने नाम किया है? तो आंसर है दोस्तों ये कोडा, जो चौरानवे अकादमी पुरस्कारों में जो सियान हेडर की जो कोडा है उन्होंने बेस्ट पिक्चर, इस बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर जीतने वाली प्रमुख जो स्ट्रीमिंग सेवा से पहली फिल्म बनकर इतिहास है वो रचा है। और विल स्मिथ है वो उनको किंग रिचर्ड के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता उनके रूप में घोषित किया गया। और जेसिका सॉरी जेसिका चेस्टेन है उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार वो अपने नाम किया। और एरियाना देबोस है इन्होंने फिल्म वेस्ट साइड स्टोरी के लिए पुरस्कार पाने वाली पहली एक क्वीर महिला बनकर इतिहास वो रचा है। और आज का नेक्स्ट और लास्ट Question है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि पर्यावरण मंत्रालय ने प्रत्येक साल छह सॉरी पांच अक्टूबर को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है, और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में वो लिखना है। और पीछे के वीडियो में भी आपको Question दिया था कि कौन सा देश है जो बरसामा शील्ड 2022 प्रशिक्षण अभ्यास है उसकी मेजबानी करेगा, तो आंसर था दोस्तों इसका सी ऑप्शन मलेशिया। अब मलेशिया वो बरसामा शील्ड 2022 प्रशिक्षण अभ्यास है वो इसकी मेजबानी कर रहा है। चलो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thank you all of you.